जय हिंद साथियों, इस वक्त की बड़ी खबर भारतीय चीन सीमा पर वायलर फटने से बांका के एक जवान शहीद हो गए हैं। वह बांका के रहने वाले थे। आर्मी में वायरलेस ऑपरेटर के पद पर कार्य करते थे जवान। गलवान घाटी में बलिदान होने की खबर आने से बांका में शोक की लहर है। लद्दाख के भारत चीन सीमा पर गलवान घाटी में तैनात 22 वर्षीय जवान सुधांशु कुमार उर्फ राहुल के बलिदान होने की खबर पर बांका जिले के रजौन प्रखंड के सकहरा गांव में मातमी सन्नाटा परस गया। वहीं परिजनों का रो रो कर बुरा हाल। बुधवार को उनके घर पर परिजनों को रोने बिलखने पर लोगों की भीड़ जुट गई। वहीं सभी की आंखें भी नम हो गई। साथियों, वहीं बताते चले कि पिछले सप्ताह गलवान घाटी पर वायलर फट गया था। घटना में सुधांशु कुमार उर्फ राहुल गंभीर रूप से जख्मी हो गए थे, जिसके बाद चंडीगढ़ स्थित अस्पताल में भर्ती कराया गया था। इस क्रम में एक सप्ताह इलाज के बाद मंगलवार को देर रात को जवान बलिदान हो गया। घटना की जानकारी परिवार को देर रात को मिली। राजेश चौधरी के पुत्र सुधांशु की मौत की सूचना पर परिवार सदमे में आ गया। माता पिता का एक लौता पुत्र सुधांशु कुमार उर्फ राहुल की भर्ती 2020 में आर्मी में वायरलेस ऑपरेटर के पद पर हुई थी। उनकी प्रारंभिक शिक्षा नवोदय उच्च विद्यालय में हुई थी। इधर जवान के बलिदान होने की खबर मिलते ही पूरे गांव में शोक की लहर दौड़ गई है। वहीं जवान के पिता राजेंद्र चौधरी, माता संगीता देवी का रो रो कर बुरा हाल है। ग्रामीणों में शहीद के घर पहुंचकर परिजनों को ढांढस बंधा रहे हैं। शहीद जवान का शव हवाई जहाज से देवघर एयरपोर्ट तक लाया जाएगा, वहां से सड़क मार्ग से गांव लाया जाएगा। वहीं परिवार के लोगों ने बताया कि गुरुवार को शव का दाह अंतिम संस्कार किया जाएगा। वहीं शहीद जवान सुधांशु के शहीद होने की सूचना मिलने के बाद घर पर काफी संख्या में लोग पहुंच गए हैं। साथियों, बता दें कि वहीं शहीद जवान सुधांशु के शहीद होने की सूचना मिलने के बाद शासन प्रशासन के लोग गांव पहुंचे, जहां अंतिम स्थल की तैयारियों का जायजा लेकर अंतिम तैयारियों को अंतिम रूप दे रहे हैं। साथियों, वहीं बताते चले कि शहीद जवान सुधांशु उर्फ राहुल का पार्थिव शरीर सेना के विशेष वाहन से सड़क मार्ग होते हुए उनके गांव लाया जाएगा। पहले उनके जिला मुख्यालय लाया जाएगा, जहां शासन प्रशासन के लोग पुष्प चक्र अर्पित कर उन्हें नम आंखों से श्रद्धांजलि देंगे। वहीं शहीद जवान सुधांशु उर्फ राहुल का पार्थिव शरीर सेना के विशेष वाहन से तिरंगा यात्रा के साथ उनके गांव लाया जाएगा, जहां उनका राष्ट्रीय सम्मान के साथ उनके गांव में अंतिम संस्कार किया जाएगा। वहीं स्थानीय शासन प्रशासन के लोगों ने शहीद जवान सुधांशु उर्फ राहुल को सोशल मीडिया के माध्यम से श्रद्धांजलि अर्पित की है। वहीं उनके इस अदम्य साहस को बारंबार नमन किया है। भारत माता के वीर सपूत शहीद जवान सुधांशु उर्फ राहुल को उनकी सेवाओं के लिए मैं सत सत नमन करता हूं। वहीं उनके वीर परिवार के लिए गहरी संवेदना प्रकट करता हूं।